रामलाल की दो पत्नियां थीं, लैला और राधा। लैला बहुत सुंदर और लंबे बालों वाली थी, लेकिन रूप के साथ साथ घमंडी भी बहुत थी। दूसरी ओर राधा का कलर सांवला था और वो इतनी सुंदर भी न थी, लेकिन दिल की बहुत साफ और दयालु थी, सबकी मदद करती थी। रामलाल ने लैला को एक दिन आवाज़ दी, लैला, ओ लैला, कहाँ रह गई? इधर आ, बात सुन। उसी समय राधा वहाँ आ गई। जी सरकार, आपने बुलाया, कोई काम है तो मुझे बताएं। अरे नहीं नहीं, तुझसे क्या काम होगा, चल जा यहाँ से। राधा निराश होकर वहाँ से चली गई। उसके बाद लैला कमरे में आई और बोली, जी मेरे सरकार, आपने मुझे याद किया? हाँ री लैला, कल मैं किसी काम से शहर जा रहा हूँ, ये तिजोरी की चाबी ले और आज से सब तेरे हवाले। और सुन, राधा कलमुही से कुछ ना कहना, उस मनहूस का चेहरा नहीं देखना मुझे सवेरे सवेरे। ये सब कुछ बेचारी राधा सुन लेती है और बहुत रोती है। अगले दिन जब रामलाल चला जाता है और राधा लैला के पास आकर कहती है, मैं घर छोड़कर जा रही हूँ, तुम रामलाल से कह देना अब मेरा चेहरा कभी नहीं देखना पड़ेगा उनको। अरे हाँ हाँ, जा जा यहाँ से, वैसे भी तेरी यहाँ किसको ज़रूरत है। इसके बाद राधा बहुत दूर जंगल की तरफ चली जाती है और चलते चलते रास्ते में एक परिंदे को जाल में फंसा देख तुरंत उसकी मदद करती है, उसे जाल में से आज़ाद करवाती है और फिर चली जाती है। थोड़े और दूर जाकर एक पेड़ की डाली झुकी देखी राधा ने। तब राधा ने रुककर लकड़ी से फलदार पेड़ को सहारा दिया और फिर आगे चलने लगी। फिर वहाँ उसे एक साधु बाबा नजर आए। साधु बाबा के पास जाकर राधा कहती है, प्रणाम बाबा। साधु बोला, बेटी मैं जानता हूँ तू बहुत दुखी है, तेरे साथ सबका व्यवहार बहुत गलत है। राधा रोते हुए बोली, ये सब नसीब की बात है बाबा, कौन लड़े ऐसे नसीब से। फिर साधु बाबा बोले, ना बेटी ना, निराश नहीं होते। और फिर राधा से कहा, यहाँ से थोड़ा दूर एक jadui talab है, तुम वहाँ जाओ और सिर्फ एक डुबकी लगाना, तुम्हारे मन को शांति मिलेगी। राधा ने बिल्कुल ऐसा ही किया जैसा साधु बाबा ने उसे कहा था। राधा ने जैसे ही डुबकी लगाई, वो एक सुंदर, अति सुंदर महिला बन गई। राधा बहुत खुश हुई और तुरंत साधु बाबा के पास गई और बोली, मैं बहुत आभारी हूँ आपकी, आपने मुझ पर दया की। इसके बाद साधु बाबा ने राधा को गहनों से भरी एक टोकरी दी। राधा बोली, ना बाबा, मुझे ये सब नहीं चाहिए। फिर साधु बोला, नहीं बेटी, ये सब तुम्हारी सरलता का इनाम है, जाओ और खुश रहो। और ये गहनों की भरी टोकरी जैसे ही खाली होगी ये तुरंत अपने आप फौरन बढ़ जाएगी। राधा खुशी खुशी लौट गई। घर लौटने के बाद जब लैला ये सब देखती है तो बहुत आग भगोला हो जाती है और राधा से साधु बाबा का पता लेकर चली जाती है साधु की तलाश में। उसे भी रास्ते में परिंदा दिखा, लेकिन उसने उसकी कोई मदद नहीं की और आगे बढ़ गई। वैसा ही दरख्त भी उसे मिला, उसने उसे भी नज़रअंदाज कर डाला और साधु बाबा की तरफ चली गई और साधु बाबा के पास जाकर प्रणाम करके बोली, बाबा मुझे अति सुंदर होना है, आप मुझ पर भी वैसी ही दया करो जैसी आपने राधा पर की। इसके बाद साधु बाबा लैला को तालाब का पता बताते हैं और कहते हैं, सुनो बेटी, सिर्फ एक ही डुबकी लगाना। और इसके बाद लैला तालाब के पास जाकर एक डुबकी लगाती है, उसका रूप और भी निखर गया। फिर मन ही मन लैला ने सोचा, दूसरी डुबकी भी लगा ही लेती हूँ, तब मैं राधा से भी सुंदर हो जाऊंगी। और जैसे ही उसने दूसरी डुबकी लगाई, उसका रंग एकदम काला हो गया। वो रोती पीटती साधु बाबा के पास गई और वजह पूछी। तब साधु ने कहा, ये तेरी लालच की सज़ा है। उसके बाद लैला जंगल में ही बाकी का जीवन बसर करती है और राधा सुख और शांति के साथ बाकी का जीवन अपने पति के साथ गुजारती है।